Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Dr. Parwej Khan। दोस्तों, आज हम डॉग बाइट के बारे में बात करेंगे। 99% रेबीज़ की बीमारी डोमेस्टिक डॉग के काटने से फैलती है। ये बीमारी कुत्ते के काटने से, स्क्रैचेज से या कुत्ते के सलाइवा का ट्रांसमिशन से होती है। रेबीज़ एक जूनोटिक वायरल डिजीज है। ये कुत्ते, बिल्ली, जैकल, फॉक्स या बैट के काटने से भी फैलता है। कुत्ते के काटने के बाद रेबीज़ का इंक्यूबेशन पीरियड, मतलब रेबीज़ का इन्फेक्शन एक्सपोजर होने से लेकर सिम्टम्स आने तक का टाइम करीब 7 से 90 दिन का होता है। इनिशियल सिम्टम्स जो रेबीज़ के होते हैं उनमें पेशेंट को फीवर, काटे हुए जगह पर दर्द, सूजन, टिंगलिंग या बर्निंग सेंसेशन हो सकता है। अगर ये वायरस सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर दे तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का फेटस इन्फ्लामेशन हो सकता है, जो कि जानलेवा होता है। कुत्ते के काटने के तुरंत बाद क्या करना चाहिए? दोस्तों, कुत्ते के काटे जाने के तुरंत बाद घाव को अच्छे से साबुन और पानी से कम से कम 15 मिनट के लिए धोते रहना चाहिए। ऐसा करने से घाव पर वायरल लोड कम हो जाता है। अगर घाव से ब्लीडिंग हो रही है तो घाव को एक साफ कपड़े से हल्के से साफ कर लेना चाहिए। इसके बाद उस जगह पर कोई भी एक एंटीबैक्टीरियल सॉल्यूशन जैसे कि पोविडोन आयोडीन के साथ 70% अल्कोहल को अप्लाई करना चाहिए। यूजुअली ये चीज़ें घर में ना रहे तो उस केस में हम घाव पर आफ्टर शेव का एप्लीकेशन भी कर सकते हैं। इसके बाद घाव को एक स्टेराइल बैंडेज से ढक देना चाहिए और हेल्थ केयर या हॉस्पिटल से संपर्क करना चाहिए। बेसिकली डॉग बाइट की 3 कैटेगरीज होती है। कैटेगरी 1 में एनिमल इंटैक्ट स्किन पे लीक कर सकता है या टच कर सकता है। कैटेगरी 2 में निगलिंग हो सकती है, माइनर स्क्रैचिंग हो सकते हैं या विदाउट ब्लीडिंग एवरेजेंस हो सकते हैं। कैटेगरी 3 में सिंगल या मल्टीपल ट्रांसडर्मल बाइट्स हो सकते हैं, स्क्रैचेज हो सकते हैं या म्यूकस मेम्ब्रेन या ब्रोकर्स स्किन का रैपिड एनिमल के सलाइवा से कांटेक्ट हो सकता है। दोस्तों, अब नेक्स्ट हम इसके वैक्सीन्स और ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे। तो डॉग बाइट के पेशेंट को इंजरी के बाद टेटनस टॉक्साइड देना चाहिए और घाव पर सेप्सिस ना फैले इसके लिए एंटीबायोटिक कोर्स देना चाहिए। What is post exposure prophylaxis? Post exposure prophylaxis में बेसिकली 3 चीज़ें इंक्लूड होती है। नंबर 1 है उस एरिया का, अ, अच्छे से वॉश करना और उसका लोकल ट्रीटमेंट देना। नंबर 2 है कोई स्ट्रॉन्ग और पोटेंट एंटी रेबीज वैक्सीन का इंजेक्शन देना। एंड नंबर 3 है एंटी रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन्स देना।
अगर ज़रूरत हो तो। कुछ लोग घाव पे कुछ इरिटेंट्स अप्लाई कर देते हैं, जैसे नमक, तेल, मिर्च, हल्दी, नींबू, जिसे बिल्कुल भी नहीं यूज करना चाहिए। इन सबको लगाना बहुत ही अननेसेसरी है, हार्मफुल है। अगर किसी ने घाव पर इन इरिटेंट्स को यूज किया तो घाव को साबुन और पानी से अच्छे से धोकर पोविडोन आयोडीन और अल्कोहल को इस्तेमाल करना चाहिए। डॉग बाइट के जगह में स्विचरिंग अवॉइड करनी चाहिए, लेकिन अगर बाइट बहुत एक्सटेंसिव है, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा है और स्विचरिंग करना ज़रूरी है तो घाव को अच्छे से क्लीनिंग करने के बाद वहाँ पर इम्यूनोग्लोबुलिन्स को डेप्थ तक इन्फिल्ट्रेट कर देना चाहिए। इन्फिल्ट्रेशन के कुछ घंटों के बाद ही सुचरिंग करनी चाहिए ताकि ब्लीडिंग रुक जाए। यूजुअली फेशियल इंजरीज में सुचर की ज़रूरत होती है, लेकिन कई बार इंजरी बहुत बड़ा होने के कारण उस केस में प्लास्टिक सर्जरी की भी ज़रूरत होती है। रेबीज़ इम्यूनोग्लोबुलिन्स एक तरीके की पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, जबकि बॉडीज़ रेबीज़ वैक्सीनेशन होने के बाद एंटीबॉडीज़ बनाने में कुछ टाइम लेती है। उस टाइम तक रेबीज़ इम्यूनोग्लोबुलिन्स इम्यूनिटी प्रोवाइड करने में हेल्प करती है। दोस्तों, मल्टीपल इंजेक्शंस ऑफ इम्यूनोग्लोबुलिन्स को अवॉइड करनी चाहिए, जिससे इन्फेक्शंस और ज़्यादा फैलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर लोकली इन्फिल्ट्रेशन करने के बाद इम्यूनोग्लोबुलिन्स की कुछ अमाउंट बचती है तो उसको डिस्टेंस साइड पर डीप इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं। और अगर इम्यूनोग्लोबुलिन्स की अमाउंट कम पड़ती है तो इसको स्टेराइल नॉर्मल सलाइन में डाइल्यूट करने करके इन्फिल्ट्रेट कर सकते हैं। रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन्स की डोज कैलकुलेटेड अमाउंट से एग्जिस्ट नहीं करनी चाहिए, नहीं तो ये वैक्सीन से बनने वाले एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन को सप्रेस कर देती है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, और मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ अभी SCRIBE कर लें। Thank you very much.